Episode eleven C H eleven A का मर्डर। उसके भाई ने अपना वीडियो को गेम बंद करके हाल में रखा एक बड़ी से शानदार एल ई डी टी वी को ऑन कर दिया था।
और जैसे ही टीवी ऑन किया तो उसे पर सबसे पहले न्यूज़ में जो खबर दिखाई जा रही थी वह थी कि शहर के सबसे प्रसिद्ध एम एल ए साहब की यानी कि एम एल ए रणजीत जी की बड़ी ही बेरहमी से कल रात हत्या कर दी गई है और एम एल ए के शरीर पर छब्बीस बार चाकुओं से वार किया गया था। जैसे ही अवनी ने ये खबर सुनी, न जाने क्यों उसके माथे से पसीना निकलना शुरू हो गया था और फिर धुंधली धुंधली उसे कल रात जो उसकी हालत थी और ऊपर से चाकू उसके पास था, कहीं ना कहीं अवनी को इस बात का डर लगने लगा था कि कहीं ये खून उसने तो नहीं किया है, लेकिन भला हुआ एम एल ए का खून क्यों करेगी, उसकी भला एम एल ए से क्या लेना देना। हाँ, उसे कॉलेज में कुछ लड़कों ने लड़की ने अवनी को दिव्या और वीर ने परेशान किया था। अगर उसे खून करना ही होता वह भी नींद की हालत में तो उसने उनका खून कर दिया होता, या फिर अपने शराबी बाप का खून करती, भला उसका एम एल ए से क्या लेना देना हो सकता था। तो ये सोचते हुए अवनी ने अपनी सोच को पूरी तरह से झटक दिया था और वह बेखौफ होकर बाकी की न्यूज़ चैनल, मूवीज वगैरह देखने लगी थी। अवनी ने सारा दिन आराम करके अपने माँ भाई अपनी माँ के साथ टाइम स्पेंड करके अपने भाई के साथ थोड़ा बहुत खेल कर ऐसे ही स्पेंड किया था। और आज उसके मन में कोई इच्छा भी नहीं जगी थी कि वह आज जादू का कोई नया सामान मंगवा ले या कुछ भी कर ले, क्योंकि उसके पास ऑलरेडी सारा सामान मौजूद था। महंगे महंगे जेवर थे, सामान थे, गाड़ियां थी, बांग्ला था, उसे और क्या चाहिए था। लेकिन अवनी को इस बात के बारे में कोई एहसास नहीं था कि अगर कल को ये जादू उसके पास नहीं रहेगा तो घर के आजीविका कैसे चलेगी। उसके पास कोई काम भी तो नहीं था और नहीं अवनी ने किसी काम को करने के बारे में सोचा था। वह तो बस उस वक्त अपनी उस जिंदगी को एंजॉय करने में पूरी तरह से बिजी थी। वेल अवनी ने चार से पाँच दिन उसी तरह से मौज मस्ती करते हुए हंसते खेलते गुजार दिए थे। जब भी उसे कुछ खाना पीना होता था वह जादू के द्वारा बोल देती थी और ढेर सारा खाना उसके सामने मौजूद होता था। वह सभी खाना सबसे फेमस होटल डे से स्वाद का आया करता था। वेल पांचवा दिन था जब अवनी एक बार फिर आराम से चैन और सुकून से सोई हुई थी। अचानक से वह फिर उठी थी और एक बार फिर उसने अपने कपड़े बदले थे और एक बार फिर बड़ा सा हाथ, उसके हाथ में चाकू था, उस चाकू को लेकर एक बार फिर वह बदहवास सी हालत में सड़कों पर जाने लगी थी। अवनी को किसी बात का कोई होश नहीं था कि वह कहाँ जा रही है और कहाँ नहीं जा रही है, और वैसे भी उन चार पाँच दिनों में उसने इतनी ज्यादा मौज मस्ती की थी कि उसने उस खून वाले और चाकू वाले इंसिडेंट को पूरी तरह से भुला दिया था। लेकिन आज एक बार फिर अवनी चाकू लेकर सड़कों पर बदहवास सी हालत में जाने लगी थी और वह अपने इस बार कहीं और नहीं बल्कि इस शहर के एक बहुत बड़े police officer assistant commissioner of police यानी कि ए सी पी को घर पहुंच चुकी थी। जैसे ही अवनी वहां गई उसने वहां जाकर एक औरत के बराबर में लेटे हुए ए सी पी को देखा था। उसे औरत के जिस्म पर एक भी कपड़ा नहीं था, यहां तक कि ए सी पी खुद नग्न हालत में उस औरत के साथ चिपका हुआ सोया हुआ था। तभी अचानक अवनी ने आगे बढ़कर एक हाथ से ए सी पी का मुंह दबा दिया था और दूसरे हाथ से जो चाकू वह साथ में लेकर गई थी लगातार उस औरत की बराबर में लेटे लेटे ही उस पर लगातार तीस से चालीस वार कर दिए थे।
और देखते ही देखते उस ए सी पी की बड़ी ही भयानक मौत हो चुकी थी। और अवनी जिस तरह से वहां गई थी उसी तरह से वह एक बार एक बार फिर वहां से आकर वापस अपने बेड पर लेट चुकी थी। जब अवनी की एक बार फिर अगली सुबह आंख खुली और एक बार फिर उसने अपने आप को खून से लथपथ कपड़ों के साथ पाया। इतना ही नहीं, एक बड़ा सा चाकू अपने पास पाया। अब तो उसकी हैरानी का कोई ठिकाना नहीं था और चाकू को हाथ में लेकर वो थर थर कांपने लगी थी और वह सोचने पर मजबूर हो गई थी, क्योंकि पहली बार में उसकी यादें धुंधली सी थी, लेकिन अब दूसरी बार यह सब कुछ इसके साथ होना यह कोई आम बात नहीं थी। तभी अचानक अवनी डरते डरते उठी थी और फिर एक बार फिर अवनी ने अपने कपड़े पर लगे खून को साफ किया था और वो चाकू एक बार फिर डस्टबिन में फेंककर अपनी सीधा नीचे हॉल में अपनी माँ के पास चली गई थी। अवनी ने अपने चेहरे के डर को पूरी तरह से गायब कर दिया था, क्योंकि उसे खुद कुछ नहीं पता था और न ही उसे कुछ याद था, तो वो अपनी माँ को क्या बताती। अवनी जैसे ही नीचे गई उसने देखा कि उसकी माँ उसके लिए उस वक्त गरम गर्मा गरम नाश्ता बना रही थी। अवनी ने अपनी जैसे ही अवनी ने ये देखा कि उसकी माँ नाश्ता बना रही थी तो वह हैरान हो गई और कहने लगी थी, मॉम आपको नाश्ता बनाने की क्या जरूरत थी, और हम जादू के द्वारा भी तो नाश्ता मंगा सकते थे। तभी उसकी माँ ने हल्का सा मुस्कुराते हुए अवनी के सर पर हाथ रखते हुए कहा था, तुम जानती हो बेटी, पूरा सात दिनों से न तो मैंने कोई काम किया है और ना ही ना ही मैंने किसी तरह की कोई बात सोची है, ना ही टेंशन ली है, नहीं मुझे पैसों की टेंशन है। ऐसा लग रहा है इन सात दिनों में जो इतने दिनों से मैं मुश्किलों को झेलते हुए आई थी, मुश्किलों का सामना करते हुए आई थी, वह दिन मेरे बड़ी ही आसानी से कट गए। लेकिन ये खुशी के दिन जिसमें मैं कोई काम भी नहीं कर रही हूँ, मेरे पास पैसों की कोई कमी नहीं है, मेरे पास अगर मैं चाहूँ तो नौकर चाकर की लाइन लग जाए, लेकिन अवनी अब नहीं पता नहीं क्या हुआ है, ये दिन काटने मेरे लिए काफी ज्यादा मुश्किल हो चुके हैं, मुझसे ये दिन ही नहीं कट रहे हैं। आखिरकार मैं कितना आराम करूं, मैं बेड पर बैठकर आराम कर चुकी हूँ, सारा दिन मैं टी वी भी देख चुकी हूँ, एक से एक महंगी महंगी साड़ियां में पहन चुकी हूँ, एक से एक महंगे महंगे जेवर में पहन चुकी हूँ, लेकिन क्या करूँ अवनी, उनसे मेरा टाइम भी पास ही नहीं हो रहा है। अब तो मुझे अपनी वो पुरानी जिंदगी ही याद आने वाली है जो आज से ठीक दस दिन पहले की हमारी जिंदगी थी। मैं रोज सुबह उठकर पूरे घर का काम करके लोगों के घरों में काम करने जाया करती थी, शाम को वहां से आया करती थी और फिर थक कर कब सो जाती थी पता ही नहीं चलता था और पूरा दिन यूं गुजर जाता था। लेकिन अब अब तो मुझे नींद भी आनी बंद हो गई है। अवनी यह ऐशो आराम मुझे रास नहीं आ रहा है। जैसे ही अवनी ने अपनी माँ की इस तरह की बातें की, अब अवनी भी हैरान हो गई, क्या कहीं ना कहीं वह भी अपनी जिंदगी के बारे में सोचने लगी थी कि आखिरकार उसकी जिंदगी जा कहाँ रही थी और ऊपर से वह खून वह सब क्या था। तब अवनी अपनी माँ के पास उसका हाथ पकड़कर बैठ गई थी और कहने लगी थी, शायद आप जो कुछ कह रही है वह ठीक कह रही है, हमें इस तरह से ऐशो आराम में इस तरह से नहीं डूब जाना चाहिए कि हम अपनी असली पहचान ही भूल जाए। हम कहाँ रह रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, क्या खा रहे हैं, हमारा तो किसी से कोई मतलब ही नहीं है, हमारा बाहर की दुनिया से भी कोई लेना देना नहीं है। लेकिन वही भाई सारा दिन वीडियो गेम में घुसा रहता है, इस तरह से तो उसका दिमाग तक चल जाएगा।
अवनी अब थोड़ा सा सीरियस होने लगी थी क्योंकि सात दिन का आराम उसके जिस्मो दिमाग से बुरी तरह से निकल चुका था। तभी अवनी ने देखा कि एक बार फिर एल ई डी स्क्रीन पर उस शहर के फेमस ए सी पी की डेड बॉडी दिखाई जा रही थी और बताया जा रहा था कि कल रात ए सी पी रंधावा की बड़ी ही बुरी तरह से चाकू घोंपकर हत्या कर दी गई है और उसके जिस्म पर अड़तीस वार पाए गए हैं। जैसे ही अवनी ने ये देखा अचानक से उसके हाथ में कंपन से छूटने लगा था और उसे काफी ज्यादा अजीब सा लगने लगा था क्योंकि कहीं ना कहीं अवनी को इस बात का एहसास होने लगा था कि कहीं ये खून उसने तो नहीं किया है, लेकिन वह भला इन लोगों का खून क्यों करेगी, उसका तो इनसे कोई जान पहचान ही नहीं है। और तभी अवनी का ध्यान अपनी बाजू पर गया था। उसकी बाजू अवनी को ऐसा महसूस हो रहा था मानो कि वह न्यूज़ देख रही हो। तब अवनी ने अचानक अपना एक हाथ उस बाजू पर रख दिया था और मन ही मन में कहने लगी थी, कहीं इन खूनों से तुम्हारा तो कोई लेना देना नहीं है। जैसे ही अवनी ने ये कहा अचानक से एक आवाज उसके कानों में गूंजी थी, हाँ ये खून मैं ही किया है। क्या या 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 या। जैसे ही अवनी ने ये सुना उसका हैरानी के मारे बुरा हाल हो गया था। आखिरकार कौन थी ये आत्मा जो उसके अंदर घुसकर किसी के खून करवा रही थी। अब तो अवनी काफी ज्यादा बेचैन हो चुकी थी और उसे अब बहुत ही ज्यादा डर लगने लगा था। जहां वह ऐशो आराम राम दौलत माल और बंगले को देखकर बहुत ही ज्यादा खुश हुए जा रही थी, अचानक से ही उसे हर चीजों से डर लगने लगा था और वह अपना मुंह खोलने के लिए अपनी मां को कुछ बताने ही वाली थी कि तभी एक बार फिर उसे वह आवाज सुनाई दी थी और वह आवाज इस बार उसे साफ साफ कह रही थी, मेरी बात कान खोलकर सुन लो, अपनी माँ को ये किसी और को भी इसके बाद बारे में बताने की कोशिश भी मत करना, क्योंकि खून भले ही मैंने किया है लेकिन खून तुमने किए हैं, तुम्हारे हाथों से वह खून हुए हैं। हर तरह के ऐशो आराम में वह सब कुछ भूल चुकी थी कि उस वक्त उसके जिस्म में एक आत्मा है जिसे उसने खुद ही अपने जिस्म में आने के लिए कहा था, वरना वह आत्मा तो एक घड़ी के अंदर थी। अब अवनी काफी ज्यादा हैरान और परेशान हो चुकी थी, उसे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिरकार उसके साथ क्या हो रहा था और डर के मारे वह अपनी मां को बिना कुछ बताए सीधा अपने कमरे में चली गई थी। अपने कमरे पर जाकर उसने अपने आप को बंद कर लिया था और कमरे में अजीब सी नजरों से चारों तरफ देखने लगी थी। आज जो महंगा सामान देख देख कर अवनी हर रोज खुश हुआ करती थी, आज वह महंगा सामान ऐसा लग रहा था मानो कि उसे डसने के लिए तैयार था। हर एक सोफे में, बेड में, यहाँ तक कि अलमारी में उसे एक बड़ा सा नाग बैठा हुआ दिखाई दे रहा था। अवनी की हालत बहुत ही ज्यादा खराब हो गई थी और डर के मारे थर थर कांपने लगी थी। ट्वेल्व डर का साया। डर के मारे वह अपनी मां को बिना कुछ बताए सीधा अपने कमरे में चली गई थी। अपने कमरे पर जाकर उसने अपने आप को बंद कर लिया था और कमरे में अजीब सी नजरों से चारों तरफ देखने लगी थी। आज जो महंगा सामान देख देख कर अवनी हर रोज खुश हुआ करती थी, आज वह महंगा सामान ऐसा लग रहा था मानो कि उसे डसने के लिए तैयार था। हर एक सोफे में, बेड में, यहाँ तक कि अलमारी में उसे एक बड़ा सा नाग बैठा हुआ दिखाई दे रहा था। अवनी की हालत बहुत ही ज्यादा खराब हो गई थी और डर के मारे थर थर कांपने लगी थी। अवनी को अब काफी ज्यादा अजीब सा लगने लगा था। उसे लगने लगा था कि जरूर उसके साथ कुछ न कुछ बड़ा क्राइम हो रहा है।
और कुछ ना कुछ तो उसके साथ ऐसा हो रहा है जिसके बारे में उसे किसी बात का कोई एहसास नहीं था। वेल तभी अचानक अवनी को अपनी बाजू में कुछ दर्द का एहसास हुआ था और फिर उसने जल्दी से अपने दूसरे हाथ से उस बाजू को छू लिया था और कहने लगी थी, क्या ये सब कुछ तुम तो नहीं कर रहे हो? सही बताओ कौन हो तुम, मुझे जवाब दो, कौन हो तुम, ये सब क्या हो रहा है मेरे साथ, मेरे हाथों से दो दो खून हो गए हैं, वह भी इतने बड़े बड़े लोगों के, मुझे क्या हो रहा है, कौन हो तुम, फिर तुम मुझे फंसाना तो नहीं चाहते हो, क्या तुम किसी की जान तो नहीं लेना चाहते हो? क्योंकि मैंने बहुत सारी मूवीज में देखा है वहां पर किसी ने किसी के साथ कुछ बुरा होता है या उसकी जान चली जाती है तो वह आत्मा बनकर किसी की शरीर में घुसकर उससे मर्डर करवाते हैं। कहीं तुम तो मुझे यह नहीं करवा रहे हो, बोलो जवाब दो मुझे, कौन हो तुम आखिरकार? ऐसा कहकर अपनी बड़ी ही बुरी तरह से चीखने चिल्लाने लगी थी। उसके चीखने चिल्लाने की आवाज़ सुनकर उसकी माँ उसके पास आ गई थी और कहने लगी थी, क्या हुआ मेरे बेटी को, इस तरह से क्यों चीख रही है, क्यों चिल्ला रही है? अवनी की हालत काफी ज्यादा बुरी थी और कहने लगी थी, माँ वह खून मैंने किए हैं, वह दो दिन से जिनकी मर्डर की खबर टीवी पर दिखाई जा रही है वह खून मैंने किए हैं और इस आत्मा ने मुझसे वह खून करवाए हैं। जैसे ही उसकी माँ ने ये सुना वह पूरी तरह से चौंक गई थी और कहने लगी थी, यह क्या कह रही है रिमझिम, तू जानती भी है तो यह क्या कह रही है। तभी अवनी ने एक बार फिर अपनी माँ की ओर देखते हुए कहा था, माँ मैं जो कुछ कह रही हूँ मैं बिल्कुल सच कह रही हूँ। उसे पुलिस वाले की जान उतना ही नहीं, वह इतने बड़े अधिकारी की जान सिर्फ और सिर्फ मैंने ही ली है, आपको मेरी बात का यकीन करना ही होगा। तभी उसकी माँ भी कांपने लगी थी और कहने लगे थे, मैं तुझे कहती थी ना कुछ भी चीज़ दुनिया में फ्री में नहीं मिलती है, जरूर कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। और भला एक आत्मा ने तुझे इस तरह से अपने झांसे में कैसे ले सकती है, और मैं ही पागल थी, मैं ही बेवकूफ़ थी जो तेरी बातों में आ गई, इससे अच्छा तो मैं तेरा इलाज करवाती किसी से, इस आत्मा से तेरा पीछा छुड़वाने के लिए ले जाती है, इस आत्मा को मुक्त करवा देती। यह कोई भटकती हुई आत्मा है जो रात के अंधेरे में तेरे ऊपर हावी हो गई है, अब ये तेरी जान ले लेगी या किसी दूसरों की जान ले लेगी, यह हमें नहीं छोड़ेंगे। ऐसा कहकर उसकी माँ भी अब पूरी तरह से रोने लगी थी और कहने लगी थी, हमें इस तरह के ऐशो आराम की चकाचौंध में नहीं आने चाहिए था, हमें दिमाग से काम लेना चाहिए था, लेकिन हमें ये पैसे दौलत यह सब कुछ चीज़ों को देखकर बुरी तरह से बर्ताव नहीं करना चाहिए था, हमें सोच समझकर काम लेना चाहिए था। और मैं भी तुम्हारे चक्कर में आ गई जो है इन सब चीज़ों की जगह चुन में पूरी तरह से डूब गई और उनके अंजाम के बारे में नहीं सोचा आखिरकार कौन हो सकता है या आत्मा मुझे किसका तुमसे खून करवा रही है। किसी को कुछ भी, उन दोनों माँ बेटी को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। तभी तभी कहो अचानक से उसे कमरे में अजीब सी दहाड़ने की आवाज़ सुनाई देने लगी थी, मानो कि कोई शेर दहाड़ रहा हो। अब तो वह दोनों माँ बेटी पूरी तरह से डरने लगी थी और जल्दी से अवनी की माँ उससे बोली थी, अवनी बेटा मुझे लगता है कि यह बुरी आत्मा हमारी किसी भी पल यहाँ जान ले लेगी, हमें इसी वक्त यहाँ से जाना होगा और अपनी जान बचाने होगी, तो जल्दी चल यहाँ से चलो। अपनी माँ की बात सुनकर अवनी ने भी हाँ में सर हिला सर हिला दिया था और दोनों माँ बेटी डे से ही कमरे से निकलकर नीचे हॉल में आई।
और वहां से उन्होंने अपने भाई को उठाया और तीनों के तीनों एक दूसरे का हाथ पकड़कर जैसे ही उस घर से बाहर निकलने के, के लिए उस दरवाजे की ओर भागे, अचानक से उस घर के दरवाजे अपने आप ही जोरों से बंद हो चुके थे। अवनी अब काफी ज्यादा से सहम गई थी और परेशान हो गई थी। इतना ही नहीं, उसके चेहरे से पसीना निकलना शुरू हो गया था और वह जोरों से दरवाजा पीटने लगी थी। खोलो, कोई है, बचाओ बचाओ, कोई है, दरवाजा खोलो, हमें यहाँ से निकलना है, हम यहाँ पर फंस गए हैं, कोई तो हमारी बात सुन लो, कोई तो हमारी मदद करो, कोई तो मदद करो, ऐसा कहकर अवनी पूरी तरह से चिल्लाने लगी थी। लेकिन वह दरवाजा बिल्कुल भी नहीं बंद हो रहा था, बल्कि उस आत्मा की आवाज वहां गूंजने लगी थी, तुम लोग कहीं नहीं जाओगे, तुम लोग कहीं नहीं जाओगे, तुम लोग यहाँ से कहीं नहीं जाओगे। वह बिल्कुल सीन ऐसा था जो बेहद डरावना लग रहा था। अवनी और उसकी माँ काफी ज्यादा डर गई थी। उन्हें लगने लगा था कि आज जैसे उनका आखिरी दिन है। अब अवनी का सब्र जवाब दे गया था और वह जोरों से चिल्लाने लगी थी। तभी अचानक जब अवनी का सब्र जवाब दे गया तब वह जोरों से चीखने चिल्लाने लगी थी और कहने लगी थी, आखिरकार कौन हो तुम और क्या चाहते हो? अगर तुमने हमें यहाँ से जाने नहीं दिया तो हम लोग अपनी यहाँ इसी वक्त से जान ले लेंगे। अवनी को अब लगने लगा था कि या तो इस घर में घुटकर मर जाएंगे तो इससे अच्छा है कि वह खुद अपनी जान ले ले। तो ये सोचते हुए अवनी ने जल्दी ही टेबल पर रखा हुआ एक चाकू उठा लिया था और अपनी गर्दन पर रख लिया था और कहने लगी थी, अगर तुम हमें यहाँ से नहीं जाने दोगे तो हम अभी इसी वक्त अपनी जान ले लेंगे, वैसे भी जब तक हम जिंदा रहेंगे तुम्हें हमारे जिस्म का इस्तेमाल करोगे। जैसे ही अवनी ने इस तरह की धमकी दी, अचानक से उस घर में जो तूफान आया हुआ था वह बिल्कुल थम सा गया था और चारों तरफ एक सन्नाटा सा पसर गया था। और तभी वहां पर एक बड़ी ही धीमी आवाज गूंजी थी, ठहरो, तुम्हें अपने आप को कुछ भी नुकसान पहुंचाने की कोई जरूरत नहीं है, मैं तुम्हें और किसी तरह से परेशान नहीं करूंगा। ये बात सच है कि मैंने ही उन दोनों आदमियों की तुम्हारे जिस्म के द्वारा मदद लेकर उनकी जान ली है और इतना नहीं, मैं तीन लोगों को और मारना चाहता हूँ। जैसे ही अवनी ने ये सुना वह हैरान हो गई थी। अचानक से उसके हाथ पैर उसके हाथ पैर कांपने लगे थे और अचानक से अवनी ने जोरों से चीख मारी थी और कहने लगी थी, आखिरकार क्यों क्यों तुमने उन लोगों की जान ली है, ऐसा क्यों करना चाहते हो तुम? तो तुमने मेरा इस्तेमाल क्यों किया, क्यों मुझे दुनिया भर की खुशियां देकर इस तरह से बर्बाद कर दिया, इस तरह से मुझे तुमने खूनी बना दिया है। खूनी, आखिरकार तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? अवनी जोरों से चीख खा रही थी, चिल्ला रही थी, क्योंकि उसने सपने में भी नहीं सोचा था कि जिस चकाचौंध में वह पूरी तरह से डूब चुकी थी वह चकाचौंध उसे खूनी बना देगी। वेल तभी अचानक अवनी ने देखा कि उस हाल में जितनी भी लाइट जली हुई थी अचानक सब की सब बंद हो गई थी और उस एल ई डी में जो कि उसे बड़े से हॉल में लगी हुई थी एक अलग ही तरह की मूवी चलने लगी थी। जैसे ही अवनी ने ये देखा उसमें साफ साफ दिखाई दे रहा था कि अवनी ने किस तरह से बड़ा सा चाकू हाथ में लिया और सड़कों पर बदहवास सी हालत में एकदम काले कपड़ों में कहीं जा रही थी और उसे कोई देख भी नहीं पा रहा था। और जैसे ही अवनी उस एम एल ए को मारने के लिए गई और उसने बड़ी ही बेदर्दी से उसके पेट में चाकू घोंप दिया।
जैसे ही अवनी और उसकी मां ने अपनी आंखों से सब कुछ देखा तो उन दोनों मां बेटियों ने जोरों से चीख मार दी थी और इसी तरह से उस आत्मा ने अवनी को ये भी दिखाया था कि किस तरह से अवनी ने उस ए सी पी यानी कि असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस की जान ली थी और उसने लगातार कितने ही सारे उसे पर भी वार कर दिए थे। जैसे ही अब अवनी ने ये देखा उसकी तो जान सूखने लगी थी और उसे आपसे काफी ज्यादा नफरत सी होने लगी थी और वह सोचने लगी थी कि आखिरकार वह ऐसा कैसे कर सकती है, वह भला इस तरह से इन लोगों को इतनी बुरी तरह से कैसे मार सकती है, जबकि उसने तो किसी का कुछ भी नहीं बिगड़ा है। कहीं ना कहीं अवनी को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रहा था और साथ ही साथ अपने आप को काफी ज्यादा बेबस महसूस करने लगी थी और तब अपनी नजरों से चीखने चिल्लाने लगी थी और कहने लगी थी, आखिर तुम हो कौन और क्या क्यों कर रहे हो ये सब कुछ मेरे साथ, मैंने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा। जैसे ही अवनी ने इस तरह से जोरों से चीखते चिल्लाते हुए सब कहा तब अचानक अवनी को एल ई डी में एक बड़ा सा महल जैसा घर दिखाई देने लगा था। उसकी माँ और अवनी और साथ ही साथ उसका भाई तीन वही दूसरा का हाथ थामे हुए उस बड़े से महल नुमा घर को देखने लगे थे। अवनी और उसका भाई और उसकी माँ अपने उस बंगले की स्क्रीन पर लगे उस उस घर को देखने लगी थी। कहीं ना कहीं अब अवनी दिल थाम कर सारा मंजर देख रही थी। उसे पूरे का पूरा यकीन था कुछ ना कुछ तो ऐसा था जो उसके सामने आने वाला था और वैसे भी वह इस बात का कारण ही पता नहीं लगा पा रही थी अचानक से उसके साथ और उसके हाथों से यह खून क्यों करवाए थे। तो कहीं ना कहीं अवनी इस बात को लेकर बहुत ही ज्यादा परेशान थी, लेकिन शायद आज उसके सवालों के जवाब मिलने वाले थे। अवनी ने देखा कि उस महल नुमा घर में एक बड़े ही बुजुर्ग से आदमी गार्डन में टहल रहे थे और उनके सामने तीन से चार नौकर सर झुकाए खड़े हुए थे। अवनी, उसकी माँ और उसके भाई को यही लग रहा था मानो कि किसी बहुत बड़ी मूवी की स्क्रीन उनके सामने चल रही हो। सब लोग बड़े ही ध्यान से टीवी देख रहे थे। उन्होंने उसमें देखा कि एक दादाजी बड़े ही गुस्से से इधर उधर टहल रहे थे और कितने ही सारा सारे नौकर उनके सामने खड़े हुए थे और दादाजी खूब तेज चिल्ला कर बोले थे, मेरे पोते को बुलाओ, क्या तुम लोगों को सुनाई नहीं दे रहा है? जब तक मेरा पोता मेरी आंखों के सामने नहीं आएगा, जब तक मेरा पोता खुद अपने हाथों से आकर मुझे खाना नहीं खिलाएगा, तब तक मैं कुछ भी नहीं खाऊंगा। आखिरकार कौन था ये दादा और कौन था इसका पोता? और आखिरकार अवनी के शरीर की आत्मा अवनी को क्या दिखाना चाह रही थी और ऐसा कौन सा राज था जिसके ऊपर से पर्दा हटने वाला था? जानने के लिए बने रहिए दोस्तों। छ थर्टीन छ थर्टीन पावरफुल बिजनेसमैन यश ओबरॉय। अवनी, उसकी माँ और उसके भाई को यही लग रहा था मानो कि किसी बहुत बड़ी मूवी की स्क्रीन उनके सामने चल रही हो। सब लोग बड़े ही ध्यान से टीवी देख रहे थे। उन्होंने उसमें देखा कि एक दादाजी बड़े ही गुस्से से इधर उधर टहल रहे थे और कितने ही सारा सारे नौकर उनके सामने खड़े हुए थे और दादाजी खूब तेज चिल्ला कर बोले थे, मेरे पोते को बुलाओ, क्या तुम लोगों को सुनाई नहीं दे रहा है? जब तक मेरा पोता मेरी आंखों के सामने नहीं आएगा, जब तक मेरा पोता खुद अपने हाथों से आकर मुझे खाना नहीं खिलाएगा तब तक मैं कुछ भी नहीं खाऊंगा। इतना ही नहीं, मैं अपनी दवाएं तक नहीं खाऊंगा। जैसे ही एक सत्तर साल के बुजुर्ग की ऐसी जिद देखी तो अचानक ही अवनी के होठों पर मुस्कुराहट आ गई थी और वह अब जहां उसके मन उस स्क्रीन को देखते हुए डर लग रहा था, धीरे धीरे उसका डर हल्का सा खत्म हल्का पड़ गया था और वह बड़े ही ध्यान से उसके ओर देखने लगी थी। लेकिन तभी लेकिन तभी अचानक से वहां पर एक बड़े ही स्टाइलिश और खतरनाक ओरा के साथ एक इंसान आ रहा था। सबसे पहले उसे इंसान के महंगे जूते जो कि ब्रांडेड थे वह दिखाए गए थे। उसके बाद धीरे धीरे उसे इंसान स्टुअर्ट ह्यूजेस का डायमंड एडिशन सूट जो कि दुनिया का सबसे महंगा सूट है वह पीस पहना हुआ दिखाई दिया था। उस इंसान का ऑरा उस पावरफुल हल्के नीले रंग के कोट में बड़ा ही जबरदस्त लग रहा था। ऐसा लग रहा था कि मानो कि कहीं किसी स्टेट का कोई राजकुमार हो। कितनी देर तक अवनी उस इंसान की खूबसूरती में खो गई थी। बेसिकली लड़कियों लड़कियों की खूबसूरती देखकर लड़के इम्प्रेस हो जाया करते थे, लेकिन यहाँ आज उल्टा हो गया था। जैसे ही अवनी ने उस पावरफुल इम्पैक्ट वाले इंसान को देखा तो अचानक से उसके दिल में अजीब सी धक धक होने लगी थी और उसने अपने दाएं हाथ से अपने दिल को छुआ था। उसे खुद नहीं पता था ये क्या था, लेकिन उसकी धड़कनें काफी ज्यादा तेज हो गई थी। वह इंसान जल्दी ही उस बूढ़े आदमी के सामने आकर खड़ा हो गया था और कहने लगा था, क्यों करते हैं आप ऐसा दादाजी? आप अच्छी तरह से जानते हैं कि मैं आपसे कितना प्यार करता हूं और मैं आपको किसी भी तरह से किसी भी मुसीबत में नहीं देख सकता हूं, तो फिर क्यों आप बार बार अपने आप को तकलीफ देते हैं? आखिर क्यों आप टाइम से अपनी दवाएं और खाना नहीं खाते हैं? तभी उसके दादा ने उसकी तरफ से मुंह फेर लिया था और कहने लगा था, मैं तेरी एक भी बात नहीं सुनना चाहता हूँ, तू भी और इसी वक्त चला जा यहाँ से, मुझे तेरी कोई बात नहीं सुननी है। क्या तू भूल गया कि तूने मुझसे वादा किया था कि तू आज शाम को मुझे अपने साथ कहीं घुमाने लेकर जाएगा? इतना ही नहीं, शाम को हम मूवी देखेंगे, उसके बाद हम आइसक्रीम खाएंगे और मस्ती करेंगे। लेकिन नहीं, तुझे तो हर वक्त सिर्फ काम काम काम, इस काम के चक्कर में तू जिंदगी जीना भी भूल गया है। बिल्कुल पैसे कमाने वाली मशीन बन गया है। आखिर क्या करेगा इतनी दौलत का, इतना पैसा, माल दौलत तेरे पास इतनी ज्यादा है कि तू पूरा किसी भी एक देश को पूरे का पूरा खरीद सकता है, तो फिर तुझे जरूरत क्या है कितनी ज्यादा और दौलत कमाने की। अपने दादाजी की बात सुनकर उसके चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कुराहट आ गई थी। बेसिकली यश बहुत ही कम मुस्कुराए करता था, लेकिन जब भी वह अपने दादा के पास हुआ करता था ऑटोमेटिक वह अपने आप को थोड़ा नॉर्मल दिखाने की कोशिश किया करता था। हालांकि यश बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं था। वेल जैसे उसके दादा ने उससे इतनी सारी शिकायत की, यह उनके पास खड़ा होकर उनके कंधों को छूकर कहने लगा था, मैं अच्छी तरह से जानता हूं कि आप कहना क्या चाहते हैं और कहना क्या चाहते हैं, लेकिन आप शायद भूल रहे हैं मेरी एक बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग थी, इसके लिए मुझे जाना पड़ा। लेकिन आप समझते क्यों नहीं है? बच्चों की तरह हर वक्त जीत क्यों करते हैं? मैं हर वक्त बच्चों की तरह आपके साथ नहीं रह सकता हूँ, हर वक्त आपके साथ नहीं घूम सकता हूँ।
तो फिर क्यों आप बार बार मुझे इस तरह से इमोशनल ब्लैकमेल करते हैं? यश की बात सुनकर उसके दादा का मुंह पूरी तरह से फूल गया था। वह उनकी आंखों के किनारे भीग गए थे। ऐसा लग रहा था मानो कि यश के दादा की आंखों में इतने सारे सवाल थे, इतनी सारी बातें थी जिन्हें वह अपने पोते यश यश ओबरॉय से करना चाहते थे। लेकिन लेकिन अपने पोते की इस तरह की बातें सुनकर उनका दिल बैठता हुआ सा महसूस हुआ था। अचानक से वह एक जगह बैठ गए थे। अभी इससे पहले कि उसके दादा पोती के बीच कुछ और बात होती, तभी वहां पर एक तीसरी आवाज गूंजी थी। वह आवाज किसी और की नहीं बल्कि यश के पिता मिस्टर रितेश ओबरॉय की थी। रितेश जी वहां आए थे और कहने लगे थे, क्या हुआ है आज फिर दादा पोते में आर्ग्यूमेंट हो गया है? हाँ, आखिरकार आप लोग एक दूसरे को बदल क्यों नहीं लेते हो? आप हो कि यश के साथ ही हमेशा रहने की भी जिद करते हो, क्या भूल गए हैं मैं भी आपका बेटा हूँ, आप अपने बेटे के हाथ से भी तो कुछ खा सकते हो, पी सकते हो, मेरे साथ भी तो रह सकते हो। हाँ, जब देखो आप दोनों बच्चों की तरह झगड़ते रहते हो। आप लोगों को पता है अब तो घर के नौकर भी आप लोगों के झगड़े के बारे में बात करते हैं। जैसे ही उसके दादा ने ये सुना वह खड़े हुए थे और अपने बेटे की ओर देखकर कहने लगे थे, तू तुझे हम दोनों दादा पोते के बीच में पने के लिए किसने कहा है? मैंने कहा है कि तू आकर मुझसे यहाँ बात करे, या तू मुझे खाना खिला, या तू मुझे घुमाने लेकर चल। तू जा अपने कमरे में और आइंदा मेरे सामने मत आना। जैसे ही उसके दादा ने उसके पिता को इतनी बुरी तरह से डांटा या रितेश चुप हो गया था। हालांकि यह रोज की रोज की ही बात थी, क्योंकि यश यह अच्छी तरह से जानता था कि उसके दादा और उसके पापा में बिल्कुल भी नहीं बनती है और रोज उन दोनों का चूहा बिल्ली का खेल जारी रहता है और दोनों इस तरह से लड़ते झगड़ते रहते हैं। वेल अभी उन दोनों बाप बेटा का आर्ग्यूमेंट चल ही रहा था कि तभी वहां पर एक बड़ी खूबसूरत स्टाइलिश सी लड़की वहां आ गई थी, जिसने शॉर्ट कपड़े पहने हुए थे। साथ ही साथ उसके हाथ में फोन, एक बड़ा सा महंगे का गुच्ची का बैग था। उसने वहां आकर कहा था, ओह कम ऑन दादा, ब्रो एंड ग्रैंडपा, आप लोगों का दिल्ली का हो गया है, carry on, I have to leave it right now because मुझे तो आज अपने फ्रेंड्स के साथ ढेर सारी शॉपिंग करनी है, सो प्लीज कंटिन्यू। ऐसा कहकर उसने अपने दादा और डैड को अपनी फाइट कंटिन्यू करने के लिए कहा था और वहां से चली गई थी। यश अपनी बहन को केवल एक ही नजर जाते हुए देखा रहा था, वरना उसे किसी से कोई मतलब नहीं था। तभी यश की मॉम श्रीमती आरती जैसे ही वहां आए तब अचानक से यश का मूड पूरी तरह से खराब हो चुका था, क्योंकि आरती यश की सौतेली मां थी। यश की मॉम का बहुत पहले ही एक लंबी बीमारी के चलते डेथ हो गई थी, जिसके बाद उसके पिता रितेश ओबरॉय ने दूसरी शादी कर ली थी। दूसरी शादी से ही उनकी वह बेटी थी जो कि यश की सौतेली बहन थी। वेल यश अपनी सौतेली माँ से बहुत ही ज्यादा नफरत किया करता था। वह उनके एब्सेंट को भी वहां पर एक्सेप्ट नहीं किया करता था, क्योंकि वह आज तक उसे अपनी माँ का दर्जा ही नहीं दे पाया था। आरती ने वहां आते ही अपने पति से कहा था, ओह come on Ritesh, please leave it ना, क्यों रोज रोज ये बेकार का आर्गुमेंट्स करते रहते हो तुम दोनों।
तुम्हें इन दोनों के बीच में इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। जैसे ही आरती ने रितेश को वहां से आने को कहा तब यश केवल अपने पिता को देखकर रह गया था और जल्दी ही वह आरती के बुलावे पर उसके पीछे पीछे चला गया था। शुरू से यही होता हुआ आया था ओबरॉय मेंशन में। जब से आरती आई थी तब तो रितेश उसी की दुम बन कर रह गया था और उसे अपने बेटे और अपने पिता से कुछ खास मतलब नहीं था, बस केवल दादा पोते ही थे जो एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड किया करते थे और एक दूसरे की प्रवाह क्या करते थे। लेकिन जो कि अब उसके दादा यश से नाराज थे। तब यश अपने घुटनों के बल बैठकर अपने दादा से कहने लगा था, दादाजी आखिरकार आप ऐसा क्यों करते हैं? आप अच्छी तरह से जानते हैं ना कि मैं आपको दुखी और परेशान नहीं देख सकता हूँ। मैं आपके लिए कुछ भी कर सकता हूँ। मैं नहीं चाहता कि आपको कभी भी किसी भी तरह की कोई परेशानी हो। हाँ, मैं थोड़ा सा अपने बिजनेस वगैरह को लेकर पजेसिव रहता हूँ, लेकिन मेरी सबसे पहले प्रायोरिटी आप है। पर प्लीज़ आप इस बात का नाजायज़ फ़ायदा मत उठाया करिए। आप अच्छी तरह से जानते हैं मैं आपके पूरे चौबीस घंटे का टाइम नहीं दे सकता हूँ, उनमें से केवल कुछ घंटे ही मैं आपको दे सकता हूँ। तभी अचानक उसके दादा ने यश का कान पकड़ लिया था और कहने लगे थे, बस कर, अपने फालतू की बात बंद कर और मुझे बहुत भूख लगी है, चल मेरे लिए खाना लेकर आ। जैसे उसके दादा ने ये कहा यश मुस्कुराने लगा था और जल्दी उसने एक नौकर को इशारा कर दिया था और उसके दादा के पसंद का सारा खाना हुआ मौजूद था। उसने जल्दी ही अपने दादा को अपने हाथों से खाना खिलाना शुरू कर दिया था। दादा पोते का इस तरह का प्यार देखकर उनकी नौकरानी, जो कि कई सालों से उसे परिवार के लिए काम किया करती थी, उसकी आंखों के किनारे भीग गए थे और कहने लगी थी, हे भगवान, आज के जमाने जमाने में भी ऐसा प्यार देखने को कहाँ मिलता है। बस इन दोनों दादा पोते का प्यार इसी तरह से बनाए रखना जो हमें यहाँ देखने को मिला था, जो कि यश का उसके दादा के साथ था। लेकिन अब यहाँ से यश ओबरॉय आखिर था कौन और क्यों उसकी आत्मा एक बेजान घड़ी के अंदर चली गई, इसके लिए हमें यश की जिंदगी के कुछ पिछले पन्नों को पलट कर देखना होगा और तब हमें वहां जाकर पता चलेगा कि आखिरकार यश के साथ हुआ क्या था। यहीं से शुरुआत करते हैं हम इस स्टोरी के मेन पार्ट की। यश बचपन से ही ऑस्ट्रेलिया में रहा था। विदेश में उसने अपनी एक ऐसी साख बना रखी थी कि जिसे बीट करना किसी के लिए भी नामुमकिन था। नंबर वन विदेशी कंपनी का मालिक यश ओबरॉय था। हालांकि उसकी सौतेली मां को इस बात का हमेशा से मलाल था कि वह कोई बेटा पैदा नहीं कर पाई थी, केवल एक बेटी ही वह पैदा करके रह गई थी। यश को अपनी बहन या मां से किसी तरह का कोई लेना देना नहीं था। हाँ, कभी थोड़ी बहुत अपने पिता से बात कर लिया करता था, लेकिन सिर्फ और सिर्फ बिजनेस के कामों के लिए। वेल यश जल्दी ही सीधा अपने एक बड़े से शानदार ऑफिस की ओर रवाना हो चुका था, क्योंकि आज उसकी एक बहुत इंपॉर्टेंट डील फाइनलाइज होनी थी। तो जैसे ही आज यश वहां पर गया, उसने देखा क्या इसके ऑफिस में कुछ अजीब सी हलचल मची हुई थी। किसी का भी ध्यान यश की ओर नहीं गया था। यश थोड़ा सा आगे बढ़ा था, तभी उसने देखा कि एक चालीस से पचास साल का उसका सिस्टम मैनेजर वहां पर बदहवास सी हालत में बैठा हुआ था और काफी सारे लोगों ने उसे घेर कर खड़ा कर रखा था। जैसे ही यश ने ये देखा वह हैरान हो गया और उसने उन लोगों के ठीक पीछे जाकर खड़े होकर यह कहा था, यह क्या हो रहा है यहाँ पर और इस तरह से सब लोग अपना काम हम छोड़कर यहाँ क्या कर रहे हैं। जैसे ही सबको वहां पर यश की आवाज सुनाई दी सब थर थर कांपने लगे थे। वह अच्छी तरह से जानते थे कि उनका बॉस कितना ज्यादा रूड और एरोगेंट था। इतना ही नहीं, यश हमेशा से ही अपने सभी वर्कों से बिल्कुल मशीन की तरह काम में लिया करता था। इतना ही नहीं हो किसी को पाँच मिनट के लिए भी चैन तक नहीं लेन दिया लिया करता था। अगर कोई एक दूसरे से बात तक कर लिया करता था तो वह सीधा उसे रिस्ट्रिक्टेड कर दिया करता था। लेकिन आज तो सब लोग का काम धाम छोड़कर इस तरह से एक मैनेजर को घेर कर खड़े हुए थे तो वह हैरान हो गया था। यश की बात सुनने के बाद जल्दी ही सभी लोग आनन फानन में अपने अपने केबिन में जाने लगे थे, लेकिन जो मैनेजर साहब वहां पर बेहोश हुए थे वह जल्दी से नहीं उठ पाए थे। तब यश ने अपने सेक्रेटरी से कहा था, ये सब क्या हो रहा है, ये मैनेजर साहब इस तरह से सब लोगों का काम हम छुड़वाकर नीचे बैठे हुए क्या कर रहे हैं, आखिर क्या कारण है यश के इतना रूड और एरोगेंट होने का? क्या करेगी अवनी यश का पूरा सच जानकर जानने के लिए बने रहिए दोस्तों। च फोर्टीन काश तुम्हारी जिंदगी में भी प्यार आए। लेकिन आज तो सब लोग का काम हम छोड़कर इस तरह से एक मैनेजर को घेर कर खड़े हुए थे तो वह हैरान हो गया था। यश की बात सुनने के बाद जल्दी ही सभी लोग आनन फानन में अपने अपने केबिन में जाने लगे थे, लेकिन जो मैनेजर साहब वहां पर बेहोश हुए थे वह जल्दी से नहीं उठ पाए थे। तब यश ने अपने सेक्रेटरी से कहा था, ये सब क्या हो रहा है, ये मैनेजर साहब इस तरह से सब लोगों का काम हम छुड़वाकर नीचे बैठे हुए क्या कर रहे हैं। जैसे ही यश ने अपनी सेक्रेटरी से यह की बात की, उसके सेक्रेटरी का नाम स्टीफन था, वह मन ही मन में झुंझला कर रह गया था स्टीफन और कहने लगा था, बहुत मिस्टर डिसूजा को पैनिक अटैक आया था जिसकी वजह से वह फेंट हो गए थे और सभी लोग सिर्फ और सिर्फ उन्हें देखकर उनके हाल चाल पूछ रहे थे। तब यश ने अपने सेक्रेटरी से कहा था, तो क्या मिस्टर डिसूजा के लिए इन सब ने ऑफिस का काम करना छोड़ दिया, जाओ जाकर सबको कॉन्फ्रेंस हॉल में जमा होने को बोलो। जैसे जैसे उसने अपने सेक्रेटरी स्टीफन से यह कहा, स्टीफन यश के केवल घूर कर रह गया था। वह अच्छी तरह से जानता था अगर उसने अब मिस्टर डिसूजा के हाल चाल पूछ तो वह शायद उसका इस ऑफिस में आज आखिरी दिन हो सकता है, लेकिन वह इस तरह किसी का कोई रिस्क नहीं लेना चाहता था क्योंकि यश अपने आप में ही कोई आम इंसान नहीं था, बल्कि वह एक ऐसा ब्रांड था जिसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता था। इसलिए स्टीफन ने जल्दी ही सबको कॉन्फ्रेंस हॉल में जमा होने के लिए बोल दिया था। यश के सभी के सभी एम्प्लॉयज बुरी तरह से डरे हुए थे। कहीं ना कहीं नहीं उन्हें ये लग रहा था कि शायद आज उन्होंने बहुत बड़ी गलती कर दी है, क्योंकि ऑफिस के रूल रेगुलेशन में ये साफ साफ मेंशन था कि कोई भी एक केबिन में एक डेस्क के बाहर ज्यादा लोग नहीं होंगे। लेकिन आज तो सारा का सारा ऑफिस जमा था तो सभी को काफी ज्यादा डर सा लगने लगा था, क्योंकि उन्हें अपने बॉस यश ओबरॉय के बारे में अच्छी तरह से पता था कि यश कितना ज्यादा खतरनाक और बेरहम था।
वेल मिस्टर डिसूजा के साथ साथ सभी ऑफिस वाले एक साथ कॉन्फ्रेंस रूम में जमा हो चुके थे और यह जल्दी ही यश उन सबके सामने मौजूद था। और यश ने मिस्टर डिसूजा की ओर देखते हुए कहा था, मिस्टर डिसूजा अगर आपकी तबीयत ठीक नहीं है तो मुझे लगता है कि आपको आप घर बैठकर आराम करना चाहिए, ये तो मैं आपका टर्मिनेटर लेटर आपको भिजवा दूं। शायद आप लोग भूल रहे हैं मैं अपने सभी एम्प्लॉय के लिए हर महीने हेल्थ चेकअप करवाता हूं, लेकिन इस बार क्या आपने अपना हेल्थ चेकअप नहीं करवाया था? जवाब दीजिए मिस्टर डिसूजा। यश हर महीने अपने सारे एम्प्लॉयज का हेल्थ चेकअप करवाता था। अगर किसी भी एम्प्लॉय को किसी तरह की कोई बीमारी निकलती थी तो यश उसे हमेशा हमेशा के लिए छुट्टी दे दिया करता था, क्योंकि उसका मानना था कि अगर उनकी सेहत ही ठीक नहीं रहेगी तो ऑफिस में काम क्या करेंगे। यश इन सब चीज़ों के लिए काफ़ी ज़्यादा कॉन्शियस था, लेकिन आज इस तरह से मिस्टर डिसूजा के बेहोश हो जाने के बाद उसने उनसे ये सीधा सवाल पूछ लिया था कि क्या आपने इस बार अपना हेल्थ चेकअप नहीं करवाया था। जो जैसे ही उसने मिस्टर डिसूजा को ये कहा वह केवल उन्हें घूर कर रह गया था और फिर यश की ओर देखते हुए डरते डरते कहने लगा था, वह बॉस मैंने अपना हेल्थ चेकअप करवाया था और मुझे किसी तरह की कोई बीमारी नहीं हुई थी और मैं बिल्कुल फिट था। एक्चुअली बॉस आज मेरी बेटी का एक्सीडेंट हो गया है और जैसे ही मैंने ये न्यूज़ सुनी तो मैं अपने आप को संभाल नहीं पाया और मुझे पैनिक अटैक आ गया। जैसे ही मिस्टर डिसूजा ने अटकती हुई आवाज़ में ये कहा। अपनी बेटी के एक्सीडेंट के बारे में बताने पर मिस्टर डिसूजा की आंखों से कुछ आंसू भी निकलकर उनके गालों पर आ गए थे। जितने भी बाकी सभी एम्प्लॉइज थे वह सभी मिस्टर डिसूजा को नम आंखों के साथ देखने लगे थे। कहीं ना कहीं उन्हें मिस्टर डिसूजा के लिए काफी ज्यादा बुरा लग रहा था और मन ही मन में वह उनकी बेटी के ठीक होने की प्रार्थना भी करने लगे थे। लेकिन तब यश बिना किसी इमोशन के साथ उसकी ओर देखता रहा था। यश के चेहरे पर किसी तरह का कोई भाव नहीं था। और फिर कुछ देर बाद डिसूजा की ओर देखते हुए बोला था, मिस्टर डिसूजा आपकी बेटी का सिर्फ और सिर्फ एक्सीडेंट हुआ है, उसकी मौत नहीं हुई है कि आपकी वजह से इस तरह से पूरे पंद्रह मिनट का ऑफिस का काम रुका रहा। जैसे ही यश ने ये कहा मिस्टर डिसूजा की आंखें बड़ी बड़ी हो गई थी और उन्हें अंदर अंदर गुस्सा आने लगा था और लेकिन उसे वक्त वह अपने इस दर्द और गुस्से को यश के सामने बयान नहीं कर सकते थे, क्योंकि उन्हें अपना घर चलाने के लिए इस नौकरी की बहुत ही ज्यादा जरूरत थी। तभी यश ने बाकी के लोगों को देखते हुए कहा था, इस पंद्रह मिनट काम न करने की सजा आप लोगों को जरूर मिलेगी। आज आप लोगों को पूरा एक घंटा एक्स्ट्रा ओवरटाइम करना होगा। तब यश की बात सुनकर मिस्टर डिसूजा यश की ओर देखते हुए बोले थे, नहीं बॉस मैं एक्स्ट्रा ओवरटाइम नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मैं अभी और इसी वक्त अपनी बेटी से मिलने के लिए अस्पताल जा रहा हूँ। मेरे लिए मेरी बेटी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, मैं उसे देखे बगैर एक पल नहीं रह सकता हूँ। मिस्टर डिसूजा की बात सुनकर यश ने अपना माथा पकड़ लिया था और उसकी ओर देखते हुए कहने लगा था, मैंने आपसे कहा है ना फैमिली एवरीथिंग सब बाद में, सबसे पहले अगर आप लोगों को कुछ चीज़ आनी चाहिए तो वह सिर्फ और सिर्फ काम। आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ अपने काम पर ध्यान देना चाहिए। इस तरह से अपनी फैमिली को बीच लाकर काम पर किसी तरह का कोई भी इम्पैक्ट नहीं पड़ने देना चाहिए। यश की बात सुनकर मिस्टर डिसूजा खुद को रोक नहीं पाए थे और थोड़ा सा तेज आवाज में यश से बोले थे, सर शायद आपकी ज़िंदगी में आपकी कोई फैमिली नहीं है, कोई आपसे प्यार नहीं करता है, इसीलिए शायद आपको प्यार की वैल्यू नहीं पता है, लेकिन मुझे पूरी की पूरी उम्मीद है जिस दिन आपकी ज़िंदगी में प्यार आएगा उस दिन आप शायद रिश्तों की भी वैल्यू करना सीख जाएंगे। और हाँ, मैं जा रहा हूँ अपनी बेटी से मिलने के लिए अस्पताल, और अगर आपको मुझे नौकरी से निकालना है तो निकाल दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा मेरा परिवार भूखे मर जाएगा, कोई बात नहीं, हम सब एक साथ तो मरेंगे, लेकिन मैं अपनी बेटी को देखे बगैर नहीं रख सकता हूँ। ऐसा कहकर मिस्टर डिसूजा एक ही बार में वहां से जाने लगे थे, लेकिन यश ने उन्हें रोकते हुए कहा था, मिस्टर डिसूजा आपको ऐसी हरकत नहीं करनी चाहिए, आप सोच लीजिए अगर आप इस तरह से नौकरी के बीच में से चले गए तो यह आपके लिए ठीक नहीं होगा, मैं आपके खिलाफ लीगल एक्शन भी ले सकता हूं। तभी मिस्टर डिसूजा हल्का सा मुस्कुराते हुए उसकी ओर देखते हुए कहने लगे थे, मिस्टर यश ओबरॉय अगर आप मेरे खिलाफ किसी तरह का कोई लीगल एक्शन लेना है तो आप ले सकते हैं, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन इस वक्त मेरी प्रायोरिटी सिर्फ और सिर्फ मेरी बेटी है, तो मैं जा रहा हूँ मेरी बेटी के पास। और एक और बात बस मिस्टर यश ओबरॉय, मैं चाहता हूँ कि ऊपर वाला आपको कुछ दे या ना दे, लेकिन प्यार जरूर दे। ऐसा कहकर मिस्टर डिसूजा यश को उसी हालत में छोड़कर वहां से जा चुके थे और यश केवल उन्हें खाली नजरों से देखता रहा था। और फिर जल्दी ही उसने वह कॉन्फ्रेंस मीटिंग खत्म कर दी थी और अपने केबिन में आ गया था। वही यश ने जल्दी ही आज अपना सारा काम खत्म कर लिया था और मिस्टर डिसूजा का टर्मिनेटर लेटर भी अपने सेक्रेटरी स्टीफन को दे दिया था। स्टीफन मिस्टर डिसूजा का टर्मिनेट लेटर देखकर काफी ज्यादा दुखी हो गया था, लेकिन खैर वो कुछ नहीं कर सकता था और बुझे मन से उसने वो लेटर मिस्टर डिसूजा के एड्रेस पर पोस्ट करवा दिया था। वही काम खत्म होने के बाद यश ने सोचा कि क्यों ना आज जल्दी जाकर वह अपने दादा के साथ टाइम स्पेंड करे। हालांकि वह रात के हमेशा ग्यारह से बारह के बीच ही अपने घर जाया करता था, लेकिन आज उसने छह बजे बजे के करीब भी अपने घर जाने का फैसला कर लिया था, क्योंकि बार बार मिस्टर डिसूजा की कही हुई बातें उसके कानों में गूंज रही थी कि तुम्हारी जिंदगी में कोई प्यार नहीं है। तो आज यश ज्यादा देर ऑफिस नहीं रह पाया था और जैसे ही वह रास्ते में जा रहा था अचानक यश ने देखा कि एक बूढ़ी औरत अपने दो बच्चों के साथ रोड पर खड़ी हुई कुछ पैसे मांग रही थी और उस वक्त हल्की हल्की बारिश हो रही थी। यश ने थोड़ी देर उन्हें देखा था, लेकिन अगले पर उसने अपनी नजरें फेर ली थी, क्योंकि उसके नजरों में गरीबों की कोई अहमियत नहीं थी। गरीबों को वह कभी भी पसंद नहीं किया करता था। उसका यह मानना था कि यह गरीब होते ही क्यों है, अगर इंसानों के पास रहने के लिए, खाने के लिए अच्छा कपड़ा, घर मकान नहीं है तो ऐसे गरीबों को जीने का कोई हक नहीं है। किसी का तो नारा होता है कि गरीबी हटाओ, लेकिन यहाँ पर यश तो यह माना करता था कि गरीबों को ही हटाओ, तो वह गरीबों से बहुत ही ज्यादा सख्त नफरत किया करता था। इतना ही नहीं, अगर उसके ऑफिस में कोई बीमार हो जाया करता था या फिर कोई प्रॉब्लम हो जाया करती थी तो वह उसकी मदद करने के बजाय उसे सीधा सीधा अपने ऑफिस से फायर का टिकट काट दिया करता था।
यश की आदत के बारे में उसके ऑफिस का चपरासी तक जानता था। वेल वह औरत गाड़ियां रुकते ही यश की गाड़ी के पास आई थी और हल्के कांपते स्वर में कहने लगी थी कि बाबूजी प्लीज तुम्हारी कुछ मदद कर दो। यश इस बड़े ही ध्यान से उन्हें देखा था। मैले कुलचे कपड़े पहने हुए एक लड़का एक छोटी लड़की का हाथ उसे औरत ने थाम रखा था और उसके कपड़े खुद भी बेकार सी हालत में थी। तभी अचानक यश ने उनकी ओर देखकर मुंह फेर लिया था। उस औरत को ये देखकर काफी अजीब लगा था और तभी उसने उस गाड़ी के ड्राइवर से कुछ मदद की गुहार लगाई थी। हाँ, तभी उस ड्राइवर ने बिना सोच समझ अपने जेब से कुछ पैसे निकाल कर उस औरत के हाथों में रख दिए थे। वह औरत कभी उन पैसों को देख रही थी तो कभी उस गाड़ी में बैठे हुए पीछे ड्राइवर को देख रही थी। तब उसे औरत ने हल्का सा मुस्कुराते हुए यश की ओर देखते हुए कहा था, बहुत घमंड है ना तुम्हें अपनी अमीरी का, गरीबों से बहुत नफरत है ना तुम्हें। जैसे ही उस औरत ने अचानक से यह कहा, यश हैरान हो गया। तब उसने आगे कहना शुरू कर दिया था, याद रखना बेटा, ऊपर वाला कब किसके साथ क्या करते हैं ये कोई नहीं जानता, उसके लीला उसे ही पता है और मुझे पूरी उम्मीद है जिन गरीबों से तो तुम इतनी ज्यादा नफरत करते हो वह गरीब ही तुम्हारी जिंदगी बचाएंगे और पूरी तरह से तुम्हारी जिंदगी के मालिक बन बैठेंगे। ऐसा कहकर वह औरत वहां से जा चुकी थी। अब यश की हैरानी का कोई ठिकाना नहीं था कि आखिरकार यह औरत कह क्या रही थी और कौन से गरीब भला यश की जिंदगी के मालिक बनने वाले थे, जबकि यश खुद कितने ही गरीबों की जिंदगी का मालिक था। उसने उस औरत की बातें सुनकर अपना शीशा ऊपर चढ़ा लिया था और ड्राइवर को गुस्से से घूरते हुए बोला था, अगर तुम्हारा दान पुण्य का काम खत्म हो गया हो तब जल्दी चलोगे या नहीं। जैसे ही यश ने अपने ड्राइवर को गुस्सा किया, यश के ड्राइवर ने बिना देरी किए गाड़ी उसके मेंशन की ओर बढ़ा दी थी। वही यश जो कि आज जल्दी आ गया था और जैसे ही वह अपने मेंशन के अंदर गया, अचानक से उसके कानों में उसके पिता के चीखने की आवाज सुनाई दी थी और वह यश के दादाजी यानी कि मिस्टर दीवान ओबरॉय से चिल्लाकर बात कर रहा था और कह रहा था, वह मेरा बेटा नहीं है, आखिरकार क्यों एक अनाथ को आप मेरा बेटा बनाने के ऊपर तुले हुए हो, क्यों अपने मेरी बेटी का सारा हिस्सा उसकी उसके नाम कर दिया, शायद आप भूल रहे हैं।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे।